तैंतीस वर्षीय Prajwal Revanna H D Deve Gowda के पोते हैं, जो जनता दल सेक्युलर जेडीएस के राष्ट्रीय अध्यक्ष और भारत के पूर्व प्रधानमंत्री हैं। तो अब आप जानते हैं कि देवेगौड़ा Prajwal के दादा है। Prajwal के पिता छियासठ वर्षीय Karnataka विधायक एच डी रेवन्ना है। 2014 में Prajwal ने बैंगलोर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से मैकेनिकल इंजीनियरिंग में ग्रेजुएट किया। उसने 2019 में Lok Sabha चुनाव जीता और जेडीएस सांसद के रूप में चुने गया। उसने Karnataka के Hassan निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव जीता। जेडीएस के सभी नेताओं में से वह 2019 के चुनाव में जीतने वाला एकमात्र नेता था। वह Lok Sabha के मौजूदा सांसद है और जेडीएस का राज्य महासचिव भी है। 2024 के Lok Sabha चुनाव अप्रैल 2024 से शुरू हो गए हैं, ये तो आप सभी जानते ही हैं, है ना? लेकिन अब एक बड़ा विवाद खड़ा हो गया है। हजारों पेन ड्राइव पाए गए हैं जिनमें अविश्वसनीय चौंकाने वाले वीडियो है। इसमें Prajwal द्वारा कई महिलाओं के साथ यौन उत्पीड़न किए गए वीडियो है। चौंकाने वाली बात यह है कि पेन ड्राइव में 2900 से ज़्यादा वीडियो है। ओह, जहां कुछ वीडियो कुछ सेकंड लंबे हैं, वहीं कुछ वीडियो कुछ मिनट लंबे हैं, लेकिन सभी अलग-अलग महिलाओं के साथ है। वीडियो में Prajwal को ज़बरदस्ती यौन कृत्य करते और यौन उत्पीड़न करते हुए दिखाया गया है। आश्चर्यजनक। इनमें से कुछ वीडियो कथित तौर पर महिला सरकारी कर्मचारियों के हैं। कथित तौर पर Prajwal ने ज़्यादातर वीडियो खुद अपने मोबाइल फ़ोन पर रिकॉर्ड किए हैं और उन्हें अपने लैपटॉप पर ट्रांसफ़र किया है। सोशल मीडिया पर लीक हुए वीडियो ने न केवल Karnataka बल्कि पूरे देश के लोगों को चौंका दिया है। लोगों को यकीन नहीं हो रहा है कि भारत के पूर्व प्रधानमंत्री और जेडीएस के अध्यक्ष के पोते होते हुए Prajwal ने ये घिनौना काम किया है।
ये एक शर्मनाक घटना है और लोगों को जोरदार तरीके से अपनी अस्वीकृति और गुस्सा व्यक्त किया है। मौजूदा Lok Sabha चुनाव के लिए जेडीएस ने भाजपा के साथ हाथ मिलाया है। Prajwal, उसका परिवार और भाजपा ने दावा किया था कि 2900 वीडियो एडिटेड और मॉर्फ्ड किए गए हैं। चल रहे चुनावों के दौरान Prajwal और उसके परिवार के नाम को खराब करने और धूमिल करने के लिए ये ऐसे वीडियो फैलाए गए हैं। मतदान से ठीक दो दिन पहले यानी 24 अप्रैल 2024 को वीडियो प्रसारित करना बंद करने के लिए Prajwal अदालती आदेश ले आया। बाद में Prajwal के एजेंट पूर्णाचंद्र तेजस्वी एमजी, जो उसे चुनाव, प्रचार और चुनाव के बारे में अन्य जानकारी प्रदान करने में मदद करते हैं, उन्होंने नवीन गौड़ा नामक एक व्यक्ति के खिलाफ Prajwal को बदनाम करने के लिए वीडियो प्रसारित करने का आरोप लगाते हुए शिकायत दर्ज कराई। Hassan और बेंगलुरु में मतदान एक ही दिन हुआ था और मतदान के बाद अगले दिन 27 अप्रैल 2024 को Prajwal का परिवार अपने दो घरों बेंगलुरु और Hassan में रहता है। और एक महिला घरेलू सहायिका ने Hassan के एक पुलिस स्टेशन में Prajwal और उसके पिता के खिलाफ यौन शोषण की शिकायत दर्ज कराई। महिला ने पुलिस को बताया कि वह परिवार के Hassan के घर पर घरेलू सहायिका के रूप में काम कर रही थी। 2019 और 2022 के बीच उसके साथ यौन उत्पीड़न किया गया और 2019 में उसके रोजगार की शुरुआत के चार महीने के दौरान उन्हें बहुत पीड़ा हुई। उसने कहा कि जब भी Prajwal की मां और HD Revanna की पत्नी घर पर नहीं होती थी, तब HD Revanna उसे बुलाता था और फल और किराने का सामान देने के बहाने स्टोर रूम में ले जाता था।
कमरे के अंदर जाते ही वह दरवाज़ा बंद कर देता था, उसे गलत तरीके से छूता था, साड़ी की पिन निकाल देता था और यौन उत्पीड़न करता था। महिला को बहुत बुरा लगता था। 2019 से 2022 के बीच एच डी रेवाना द्वारा कई बार उसका यौन उत्पीड़न किया गया। हालाँकि वह उसकी पत्नी की अनुपस्थिति में उसका यौन उत्पीड़न करता था, लेकिन पत्नी के रहते वह चुप रहता था। उसे कभी भी सहज महसूस नहीं हुआ और घर में काम करने वाली अन्य महिला सहायिकाओं का भी यौन उत्पीड़न किया गया था। महिला ने रेवाना के बेटे Prajwal पर कई वीडियो कॉल पर उसकी बेटी के साथ दुर्व्यवहार करने का आरोप लगाया। उसने पुलिस को बताया कि बार बार कॉल करने के बाद उसकी बेटी को Prajwal का नंबर ब्लॉक करना पड़ा। हालाँकि Hassan वाले घर में महिला कर्मचारी अधिक थी, लेकिन कुछ पुरुष कर्मचारी भी थे जो महिलाओं को सावधान रहने के लिए कहते थे और वे सभी डरे हुए थे। उन्होंने कहा कि जब भी Prajwal और उसके पिता परिवार के Hassan वाले घर पे आते थे तो घरेलू कर्मचारी डर जाते थे और चिंतित हो जाते थे। Hassan पुलिस ने एच डी रेवाना और Prajwal के खिलाफ निम्नलिखित धाराओं के तहत मामला दर्ज किया है। आईपीसी धारा तीन सौ चौवन ए यौन उत्पीड़न, आईपीसी धारा तीन सौ चौवन डी पीछा करना, आईपीसी धारा 506 आपराधिक धमकी और आईपीसी धारा 509 किसी महिला की गरिमा को ठेस पहुंचाना। इन धाराओं के तहत उन पर कार्रवाई होगी। उसी दिन Karnataka के मुख्यमंत्री Siddaramaiah ने मामले की जाँच के लिए एक विशेष जाँच दल एसआईटी का गठन किया। आईपीएस अधिकारी सीमा लाटकर और सीआईडी महानिदेशक सुमन डी पन्नेकर एसआईटी के सदस्य हैं। जिस दिन एसआईटी का गठन हुआ, उसी दिन Prajwal जर्मनी के फ्रैंकफर्ट भाग गया।
आश्चर्यजनक, वह सब कुछ अच्छी तरह से जानता था और भाग निकला। उसके परिवार ने कोई बहाना नहीं बनाया और स्वीकार किया कि Prajwal जर्मनी गया है। Prajwal के चाचा और Karnataka के पूर्व सीएम एच डी कुमारस्वामी ने कहा, अब जब एसआईटी का गठन हो ही गया है तो वो Prajwal को वापस लाएँगे। इस घटना से कांग्रेस को जेडीएस की सहयोगी भाजपा पर निशाना साधने का मौका मिल गया। कांग्रेस के मुताबिक भाजपा अपनी सहयोगी दल का समर्थन करना चाहता है।
Hi, I'm going to interrupt you for a bit, but it's something special. Now, IPL has ISL interpretation. Wow, you can watch it on Star Sports 3. Make sure you watch and do not forget.
Congress ने दावा किया कि भाजपा को जेडीएस के साथ गठबंधन करने से पहले ही दिसंबर में इन वीडियोस के बारे में पता था। 29 अप्रैल 2024 को भाजपा विधायक प्रीतम गौड़ा और पार्टी के वरिष्ठ नेता देवराजे गौड़ा ने दावा किया कि भाजपा जेडीएस संगठन से पहले उन्होंने Karnataka भाजपा पार्टी अध्यक्ष बी वाई विजयेंद्र को वीडियो के बारे में सूचित किया था। दोनों नेताओं ने दावा किया, लेकिन फिर भी भाजपा ने जेडीएस के साथ गठबंधन करने का फैसला किया। Prajwal के परिवार, उसके चाचा और Karnataka के पूर्व सीएम एच डी कुमारस्वामी सहित कई जेडीएस सदस्यों ने अपना मौखिक समर्थन वापस ले लिया। पहले उन्होंने कहा था कि अगर Prajwal जर्मनी चला गया है तो ठीक है और एसआईटी उसे वापस ले आएगी। उन्होंने पहले खुलकर Prajwal का समर्थन किया था, लेकिन अब उन्होंने ये कहते हुए खुद को इस विवाद से अलग कर लिया है कि पुलिस मामले की जांच कर रही है। आश्चर्यजनक। जेडीएस के सदस्यों और वरिष्ठ विधायक शरण गौड़ा कंडकुर ने पार्टी अध्यक्ष एच डी देवेगौड़ा को पत्र लिखकर उनसे अपने बेटे एच डी रेवाना और पोते Prajwal को तुरंत पार्टी से निकालने का अनुरोध किया है। 30 अप्रैल 2024 को जेडीएस ने घोषणा की कि एच डी रेवाना और Prajwal को निलंबित कर दिया जाएगा जब तक कि एसआईटी की जांच पूरी ना हो जाए तब तक। एसआईटी ने Prajwal को उनके सामने पेश होने के लिए बुलाया है। Prajwal सहमत हो गया है और उसके 3 या 4 मई को लौटने की उम्मीद है। जब पूछा गया कि जिस दिन एसआईटी गठित हुई और जांच चल रही थी उसी दिन Prajwal को वीजा कैसे जारी कर दिया गया, तब विदेश मंत्रालय ने जवाब दिया कि जहां जनता के लिए जारी किए गए पासपोर्ट नियमित होते हैं, वहीं Prajwal के पास राजनयिक पासपोर्ट है। राजनयिक पासपोर्ट राजनेताओं को जारी किया जाता है और ऐसे पासपोर्ट धारकों को किसी वीज़ा की आवश्यकता नहीं होती है। वे राजनयिक वार्ता के लिए बिना वीज़ा के देशों की यात्रा कर सकते हैं। हालांकि, उनकी जर्मनी यात्रा के संबंध में विदेश मंत्रालय से कोई राजनीतिक मंजूरी नहीं मांगी गई या जारी की गई थी। Prajwal ने राजनयिक पासपोर्ट पर यात्रा की और विदेश मंत्रालय ने जर्मनी के लिए कोई वीज़ा नोट भी नहीं जारी किया था। Karnataka के मुख्यमंत्री Siddaramaiah ने पीएम मोदी को पत्र लिखकर केंद्र से Prajwal का राजनयिक पासपोर्ट रद्द करने और राजनयिक चैनलों के माध्यम से उसकी वापसी की सुविधा देने का आग्रह किया है। विदेश मंत्रालय ने कहा है कि केंद्र Prajwal का राजनयिक पासपोर्ट रद्द नहीं कर सकता है, ये केवल न्यायालय के आदेश से ही हो सकता है। Karnataka के उत्पाद शुल्क मंत्री रामप्पा तिम्मापुर ने कहा, मैंने देश में कहीं भी इतनी गंदी हरकतें नहीं देखी। वह इतना जघन्य अपराध कैसे कर सकता है और यौन उत्पीड़न के इतने सारे वीडियो कैसे रिकॉर्ड कर सकता है? हो सकता है कि वह विश्व रिकॉर्ड बनाना और भगवान श्री कृष्ण का रिकॉर्ड तोड़ने को सोच रहा हो। महिलाएं भक्ति और देखभाल के कारण भगवान श्री कृष्ण से प्रेम करती थी। Prajwal का कृत्य घिनौना है। शायद वह गिनीज रिकॉर्ड बनाना चाहता था। ये बेहद शर्मनाक कृत्य है। गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि वह ये मुद्दा भाजपा की जिम्मेदारी नहीं और ये जेडीएस का मुद्दा है। उन्होंने कहा कि जेडीएस को ये स्पष्ट करना होगा कि वे ऐसे गैरकानूनी लोगों के साथ रहना चाहते हैं या नहीं। उन्होंने कहा कि भले ही भाजपा ने जेडीएस के साथ गठबंधन किया है, लेकिन भाजपा महिलाओं के खिलाफ अत्याचार करने वालों के साथ नहीं रह सकती है।
क्योंकि भाजपा महिलाओं का सम्मान करती है। उन्होंने संबंधित निर्वाचन क्षेत्रों में चुनाव खत्म होने का इंतजार करने और इस बीच Prajwal को भागने देने के लिए कांग्रेस सरकार की भी आलोचना की। उन्होंने कांग्रेस पर जानकारी होने के बावजूद कार्रवाई नहीं करने और Prajwal के देश छोड़कर भाग जाने और फिर इसका दोष भाजपा पर मढ़ने का आरोप लगाया। लेकिन कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी ने पीएम मोदी पर निशाना साधा और उनकी चुप्पी पर सवाल उठाया। अपडेट के लिए ISH News देखते रहिए।